हेलो वीवर्ज, देखिए मैंने कार्ड शेफल करके बिछा लिया है और आज हमें देखना है उनकी ट्रू डीपेस्ट फिलिंग क्या है आपके लिए पहला कार्ड, किंग ओफ स्वार्ड्स, सेकेंड कार्ड, नाइन ओफ वैंट्स, थर्ड कार्ड, दे वर्ल्ड, फिर आगया हमारे पास एट ओफ स्वार्ड्स, फिर आगया जस्टिस, फिर आगया हमारे पास एस ओफ वैंट्स, तो ये कार्ड मेरे पास आया अभी ले लेते हैं, टू ओफ स्वार्ड्स निची ही जाएंगे, फिर आ गया हमारे पास Temperance फिर आ गया हमारे पास Judgment तो मेजर और गहना में से इसमें चार काड आया गया है हमारे पास और अभी हम यह देखेंगे कि क्या सोच रहे हैं देखे पहली बात तो यह यह reading न सबसे match नहीं होगी तो जिनको लगए कि starting में और अगर लगता है कि नहीं ऐसा हमारे साथ है तो फिर वो reading पूरी आप देख सकते हो इस समय यहाँ पे आपके लिए एक भी काड नहीं है नमबर एक आपकी energy यहाँ इसमें present है ही नहीं बिल्कुल भी ठीक है लेकिन जिस बंदे के लिए हम सोच रहे हैं कि वो आपके लिए क्या सोच रहा है पहली बात तो वो आपके लिए सोच रहा है यह काड़ी बता रहा है ठीक है दूसरी बात कि वो बहुत परेशान है बहुत ज़्यादा परेशान है इस समय किस लिए परिशान हो सकता है अपने काम से परिशान हो हो सकता है घर की परिशानियों से परिशान हो बहुत सारी परिशानिया हो सकती है जिन्दगी में हो सकता है थर्ड पार्टी का यहां कुछ भी मज़े दिखा नहीं है वैसे सच बताऊं तो लेकिन जस्टिस का कार्ड जब भी आ जाते है ना रीडिंग में और टेंपरेंस आ गया और जज्जमेंट आ गया मरला भगवान सामने प्रगट हो गई जब लो जी यह तीन कार्ड मैं आपके सामने रख देती हूं जज्जमेंट टेंपरेंस दिखा रहा है कि जी बहुत जदा अथा पीड़ा दी गई है किसी को इतना दुख गया, इतना दुख दिया गया, इतना दुख दिया गया आपको कि आपने भगवान को at least बोल दिया last में जाएके कि भगवान मुझे इनसाफ चाहिए, give me justice आपने बॉला भगवान को कि मुझे justice चाहिए जब ये तीनो भगवान के कार्ड गिने जाते हैं आप लोगों को पता होगा अगर आप रीडिंग दिखते हो जज्जमेंट आ जाता है, जस्टिस आ जाता है, टेंपरेंस आ जाता है जब तो इसका मतलब यह है कि एक इनसान को इतना तोड़ा गया है इतना दुख गया दिया गया है कि शायद आप जैसे पहले थे ना अब आप वैसे रहे ही नहीं होगे, आप टोटल चेंज हो चुके होगे पहले अगर आप इमोशनल थे, किसी की बातों में आ जाते थे तो अब आप वैसे नहीं रहे, अब आप बहुत जादा स्टेट फॉरवड बंदे बन गए हो लड़काओ, लड़कीओ, सब के लिए, मला आप आपने सब को एक ही नजर से देखना शुरू करती है चल भाई, तु भी दो के बाज, कोई अच्छा प्रपोसल लेके आ रहा है, चल भी तु भी दो के बाज नहीं है, तेरे बेविश्वास साइड हो जा, नहीं है, तेरे बेविश्वास साइड हो जा चल लड़कीओ, चल लड़कोओ, आपने ऐसा करना शुरू करती है ठीक है अगर ये ठीक बोल रही हो मैं तो आप लोगों को पता चल रहा होगा ये रीडिंग आप से मैच हो रही है के नहीं आपने भगवान से मांगा जस्टिस तो जस्टिस यहां आ गया आपने मांगा भगवान से भगवान जितना अता दुक उसने मुझे दिया उतना ही मुझे इनसाफ चाहिए एक इनसान ने आपको सिर्फ यूज किया और सिर्फ और सिर्फ आपको एज़ा कहते है ना जैसे की बस अपने मतलब के लिए यूज किया और उसके बाद तू कौन मैं कौन चल हट साइड बे एक दिन आपके लिए बहुत अच्छे दूसरे दिन आपके लिए बहुत बुरे ऐसा क्यों हुआ आप लोग भी सोचते होगे मेरी जिन्दगी में ऐसा क्यों हुआ रीडिंग कुछ और थी, कार्ड कुछ और भी निकले हैं जो आपकी लाइफ के बारे में भी बता रहे हैं देखिए यहां आ गया दा वर्ल्ड का कार्ड दब जस्टिस आ गया टेंपरंस आ गया, जज्जमेंट आ गया जब इतने बड़े-बड़े कार्ड आ जाते हैं न तो यह यह बताते हैं कि यह जो कुछ भी आपके साथ हुआ है यह दा वर्ल्ड यह आपके नसीब में होना ही होना था यह आपके नसीब में होना ही होना था एक कार्ड ओ ले लेती हूँ देखते हैं कौन सा कार्ड लेते हैं एक कार्ड लेते हैं ओ माई गुड़नेश देखिए मैं आभी आप लोग यकीन नहीं करोगे मैं अभी बोलने ही वाली थी कि मुझे ऐसा लग रहा है ये कार्मिक रिष्टा था और देविल का कार्ड आ गया और मैंने पता नहीं मेरे इंट्यूशन ऐसे क्यों बोली अंदसे ही कि मुझे लग रहा है ये कार्मिक रहा है और मैंने जब कार्ड उढ़ाया तो मुझे लगा कि शायद डेविल का कार्ड आएका और ये देखिए इंट्यूशन पावर ऐसे बढ़ जाती है जब हम लोगों के लिए सच बोलना शुरू करते है न तो ये देखिए आपके सामने और बिलीव करना मुझे नहीं पता किस कार्ड के नीचे क्या है मैं भगवान का नाम लेके कार्ड बिछाती हूं और कार्ड यहां बिछ जाते हैं और उसके बाद मैं आप सब के सामने रेडिंग करती हूं देविल का कार्ड आ गया समझ जो जी कर्मों की मार है कर्मों में लिखा था ये सब गोड ने रचना की थी एग्रीमेंट उपर से साइन हो के आये थे की जी भाई ये फलाना बंदा आएगा तेरी जिन्दगी में तुझे दुख देगा और आपने का था क्यों आगरी क्योंकि आपने पिछले जन्मों में हो सकता है इनके साथ भी बुरा की आओ जब इतने बड़े बड़े कार्ड आ जाते हैं तो फिर आप लोग भी यकीन किया करो कि हाँ हमसे कुछ गलती होगी और मैं सच बता रही जो मैंने अभी कार्ड शफल करके अभी मैंने जब एक कार्ड और उठाना चाहाँ तो मुझे लगा ये कार्मिक की रीडिंग है और कार्मिक का कार्ड आपके सामने आगा है दर डेविल का तो आप इसी से यकीन कर लिया करो कि जो बंदा बोड रहा है मैं नहीं बोल रही ये भगवान जो मुझे बलवाते हैं मैं वही बोलती हूं मैं खुद नहीं कुछ बोलती है जो मुझे कार्ड बुलवाते हैं मैं वो बुलती हूँ आपने डीपेस्ट फिलिंग में यह है जी अब हो रहा है गलतियों का एहसास बहुत ज़्यादा जो गमंड जो था न तू जाएगी तो बहुत सारी आएंगी आरे तू जाएगा तो बहुत सारे आएंगे वह बहुत सारे नहीं आ रहे हो और जो दूसरा था ना वो भी चला गया वो भी चली गई लाइफ से अब क्या हो रहा है अब कुछ नहीं हो रहा है अकेले बड़के आशओ बहुत बूरे करती है कहते हैं कि इसी को इतना भी दुख मत दो कि वो आपके लिए भगवान से नयाय मांगने चला जाए कि अब मुझे इस बंदे से तो उमीद नहीं है कि ये सुधरेगा लेकिन मुझे उपर वाले से उमीद है कि वो इसे सुधार देगा तो इसलिए ये देख लिजे आपने जब भगवान से गुहार की ना तो भगवान ने भी आपकी सुन ली और उसके बाद ये देखिए अब क्या हो रहा है अब ये हो रहा है जितने दुख आपको मिले थे टिटफोट टैट होगा वही दुख कि भगवान ने अब आपका जो लाए गया है वो ये बंदा ये बंदी रोएगी पकार होएगी 200% रोएगी और जितने टॉर्चर्स आपने सहया अब इसकी बार ये सहने की अब ये सहेगी या सहेगा जो भी है और डीपेस्ट फिलिंग में अब क्या हो रहा है कि अगर मैं एट प्रेजंट इस समय सोचूं कि इस समय वो क्या सोच रहे हैं तो इस समय तो जी वो ये सोच रहे हैं जिसको मैंने खो दिया चलो एक बार फिर से उसके पास चलता हूँ नहीं उमीदे लेके चलता हूँ नहीं वादे लेके चलता हूँ शायद वो मान जाएगी या शायद वो मान जाएगा अब आ गया है ज आपने एक इतना दुख में दूबो लिया, जब आप साइड हो गए जा तू नमस्ते, इस समय वो उतनी ही पीड़ा में है जब भगवान तीन तीन रूप लेके आ जाते हैं किसी को चल भाई अब तेरी बारी अब तुझे लगना है लाइन में और तेरे उपर अब होगा परहार जैसे तुन्हें दूसरों पर किया दूसरों को तुन्हें टॉर्चर किया दूसरे क प्राथनाएं कर लो जब तक वो बंदा अपना गुनाह कबूल नहीं करेगा आपके सामने या नहीं करेगी तब तक उसको भगवान ऐसे नचाहेगा टेड़ी उंगली सीधी उंगली जैसे भी करके भगवान ने उसको अब इतना दुख देना है जितना आपको भी पता चल जस्टिस होगा आपके साथ और भगवान पर यकीन रखिए कभी-कभी इनसान सुधरते भी हैं कभी-कभी इनसान एकदम से सुधर जाते हैं तो हो सकता है कि अब इस इनसान को इतनी अथा पीड़ा और इतना दुख हो रहा है आपको खोने का कि एक नई शुरुआत लेके आपकी जिन्दगी में आ रहा है मैं सिरफ इतना ही कहूंगी कि अगर वो आ रहा है तो अपने आखें अपने कान सब कुछ खुले रखना ये जो होना था ये लिखा गया था किसमत में ये होना ही होना था इसे कोई काट नहीं सकता था पर आगे जो होना है वो आपके हाथ मे अगर लगते हैं आपको कि वो बंदा सुधर गया है, जूट नहीं बोल रही है, जूट नहीं बोल रहा है, तो आप अपना हाथ आगे बढ़ा देना, और नहीं तो आप उनको टाटा बाई बाई कहा देना, बस यही बोल सकती हूँ, स्टेट फॉरवर्ड रीडिंग करती हूँ, एक दम से, जो काड़ों का मीनिंग है, वही आपको बताऊंगी, शुगर कोटिंग नहीं करूंगी, नहीं नहीं वो रो रहा है, यह पका है, दुख बहुत है उसे, पर जब वो आपके पास आए, तो यह परखना आपका काम है, द पने इंस्टूमेंट से चेक करता है, क्या यह ही रहा है, यह कांच का टुकडा ले яाया यह बंदा, वो छेक करता है, फिर उसके कीमत लगाता है, फिर वो बोलता है, कि नकली है यह असली है, इसकी यह कीमत है, उसी तरह से अब आपको परखना है, यह जो बहरूपी है, ज पर तू सुधार जाए कि कि आप रो रहे हो ना भगवान से भगवान के आगे अब उसको मांग रहे हो तो भगवान भी तो आपकी इस बात को भी तो सुनेगा ना कि भाई इसने बेशक इसको इतने दुख दिये फिर भी यह इसी को मांग रही है तो चले एक मोका देते हैं तो उसने जो दूसरे लोगों के पीछे जो सेक्स के पीछे या जो भी किसी चीज के लिए भी वो आपको छोड़के गया था आज की डेट में वो उसके दिमाग से सब निकल चुका गंदगी और भगवान तो जस्टिस करने आई गए हैं आपके पास तो यह देख लीजिए ना उपर वाले के तो पिर अच्छे भले भी टाइटाम फिश हो जाते हैं फिर उनका कुछ नहीं रहता है रीडिंग अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना थैंकी गोड जुरूर लिखना आने वाला टाइम आपके लिए अच्छा आ रहा है पस अपने दिमाग से काम लेना दिल से काम लेना आप बंद करतो थोड़ा दिमाग से भी लो दिल और दिमाग को बैलेंस में रुखो 50-50 ये नहीं कि 80% दिल है 20% ने 20% दिमाग है तो फिर तो कुछ नहीं होगा फिर तो कुछ किसी भी तरफ नहीं हो सकता ठीक है एक बार हाथ जल जाता है ना ये गरम लेते हैं वही है आप लोगों को राय दी गई है अब आगे मर्जी आपके कि आप कैसा करना चाहते हैं ठीक है चैनल का नाम है बिलीव मी यूर ब्यूटिफूल अगर रीडिंग अच्छी लगती है तो लाइक कर लो सब्सक्राइब कर लो बैल बटन दबा लो ताकि नेक्स रीडिंग आया तो आपको नॉटिफिकेशन में जागो के वाई